नमशकार दोस्तों, आप सभी का हमारी चैनल ब्यूटिफल वर्ड में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानकारी लेकर आए हैं कि यदि कोई व्यक्ति सपने में भगवान विश्नु के दर्शन करता है तो यह सपना देखना व्यक्ति को क्या फल देता है। वीडियो को आगे शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आप अपने सपनों का बिलक मनुष्य का कल्यान करता है तो ऐसे भगवान विश्णु का सपने में दिखना एक बहुत ही दुल्लब सपना माना जाता है यह सपना बहुत ही भाग्यशाली व्यक्तियों को दिखाई देता है यदि कोई व्यक्ति अपने सपने में भगवान विश्णु के तर्शन कर लेता है तो उस व्यक्ति को उसके कारेशेत्र में उसकी उमीदों से बढ़कर सफलता की प्राप्ति होती है यह सपना देखने वाले मनुष्य के जीवन के दुख दर्द और परेशानिया दूर होती है व्यक्ति की कोई मनोकामना जल्दी ही पूरी होती है यह सौपन देखने वाले व्यक्ति की आर्थिक इस्तिती अच्छी होती है धन कमाने के नए रास्ते व्यक्ति के सामने खुलते हैं और घर-परिवार में सुख समरिधि आती है सपने में भगवान विश्णु के दर्शन करने से व्यक्ति के जीवन में आध्यात्मिक उन्नती होती है इश्वर में व्यक्ति का विश्वास बहुत जादा बढ़ जाता है धर्म कर्म के कार्यों में व्यक्ति की रूची बढ़ती है इसके साथ ही समाज की भलाई के कार्यों में भी आप योगदान करते हैं और दूसरों का भी सही मार्ग दर्शन आप करते हैं यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में मांगलिक दोश की समस्या होती है तो यह सपना देखने से व्यक्ति के मंगल दोश भी समाप्त होते हैं तो इस प्रकार सपने में भगवान विश्णू, भगवान नरायन के दर्शन करना हर प्रकार से व्यक्ति के सौभाग्य को बढ़ाने वाला शुब सपना होता है उमीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने सपनों का बिल्कुल सही मतलब जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें यदि आपका कोई ऐसा सपना है जिसका मतलब आप जानना चाहते हैं तो आप अपना सपना हमारे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं हम वीडियो के माध्यम से आपको आपके सपने का मतलब बताने की पूरी कोशिश करेंगे धन्यवाद